Hello friends, स्वागत है आपका Vandana ki rasoi में। तो आज हम gits company का gulab jamun बनाएंगे जो कि किसी भी Market में अवेलेबल है। और इस को क्वांटिटी 100 है और हम इसका हाफ 50 बनाएंगे। और आप देख सकते हैं सब पूरा विधि पूर्वक सब कुछ स्टेप बाय स्टेप लिखा रहता है। आप इसे पढ़ के भी आराम से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चाशनी बनाने का क्वांटिटी, कैसे इसको आटा के जैसा गूँथना है, क्या यूज करना है, सब कुछ इसमें लिखा रहता है। आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप सब लिखा है, कितना तेल में पक, इसको पकाना है, क्या करना है। और इसका प्राइस भी लिखा है 225। तो ये कंपनी का, gits company का तो बहुत टेस्टी gulab jamun है और बहुत सस्ता है, इतना कुछ ज़्यादा तो है नहीं। वैसे Market में जाओ देखो तो इतना महंगा gulab jamun मिलता है, तो आप घर पे भी आराम से बना सकते हैं। तो इसे हम खोल लेंगे और हम हाफ क्वांटिटी में बनाएंगे तो इसे एक बर्तन में हाफ निकाल लेंगे आधा। इसके अंदर का जो पाउडर है वो भी बहुत सॉफ्ट है, तो हम ऊपर से काट लेंगे कैंची से और एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो ध्यान रहे, अगर आपको पूरा बनाना है तो आप पूरा यूज कर सकते हैं, वरना क्वांटिटी हाफ या फुल रख सकते हैं। इसमें पूरा टोटल 100 gulab jamun बनके तैयार हो जाएगा, पर हमें 50 ही बनाना है तो हमें हाफ थोड़ा ही रखना है, लेना है। तो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें जो गुठली बना हुआ है ना, आप उसे हाथ से आराम से सॉफ्ट सॉफ्ट करके तोड़ सकते हैं। और ये तो बहुत मुलायम होता है, बहुत सॉफ्ट रहता है। ये देखिए एकदम मक्खन की तरह है। इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, बिगड़ने का चांस तो है ही नहीं बिल्कुल। आप आराम से इसे बना सकते हैं घर पे। तो हम इसे अच्छे से माल मॉल मल के डो तैयार करेंगे। तो उसके लिए हम दूध ले लिए हैं, आप चाहे तो पानी भी ले सकते हैं। तो हम हाफ बना रहे हैं तो उसके लिए आधा कप दूध लगेगा, और पूरा अगर बनाते हैं तो 1 कप दूध लगता है। तो आप पानी से भी बना सकते हैं। तो इसे अच्छे से मसल लेंगे, मसल मसल के फिर उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसका अच्छा सा डो तैयार करेंगे। और ध्यान रहे कि डो सॉफ्ट बनना चाहिए, बहुत कड़क रहेगा आटे की डो की तरह तो gulab jamun फट जाएगा। तो ऐसे ही दूध डाल के मसल मसल के हमें हल्के हाथ से, ध्यान रहे हल्के हाथ से, बहुत कड़क हाथ से हमें डो नहीं तैयार करना है। ऐसे ही हल्के हाथ से हम एक, एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। सॉफ्ट होना चाहिए, कड़क नहीं होना चाहिए, ये ध्यान रखना। तो क्यों हम Market से इतना महंगा gulab jamun खरीद के खाएं, एक अच्छा सा घर पे ही पाउडर खरीद के बना के खा सकते हैं। और वैसे दिवाली का त्यौहार आ गया है तो हर घर में मिठाई तो बनता ही है, तो तरह तरह की मिठाई बनाना पसंद करते हैं लोग, खाना पसंद करते हैं लोग। तो gulab jamun भी बना सकते हैं आराम से, मावा दूध का टेंशन नहीं है। तो देख सकते हैं दूध मेरा पूरा लग गया है और आटा के जैसा मेरा डो बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको gulab jamun के लिए एक गोल गोल बनाएंगे।
तो हाथ में थोड़ा सा घी लगा लिए हैं। घी आप एक दो चम्मच आराम से एक तरफ़ निकाल के रख लीजिएगा, क्योंकि घी लगा लगा के ही हमें गोला गोला आकार देना है Gulab jamun का। आकार तो आप अपने हिसाब से लंबा भी रख सकते हैं, गोला भी रख सकते हैं। तो हथेली पे थोड़ा मसल मसल के उसको गोला बनाना है। मसलेंगे तो क्या होगा कि जो भी थोड़ा बहुत अगर हम, हमारा कसर रह जाता है ना गूँथने में तो इसे सॉफ्ट हो जाता है और क्रैक नहीं पड़ता है Gulab jamun के ऊपर। क्रैक पड़ेगा तो फट जाएगा छानने में। तो ये ध्यान रहे कि Gulab jamun में क्रैक नहीं होना चाहिए बिल्कुल। तो हम ऐसे ही Gulab jamun बना लेंगे गोला गोला लड्डू की तरह। देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट बना है, बिल्कुल क्रैक नहीं दिख रहा है कहीं से। तो ये परफेक्ट है। अब ऐसे ही हम सारे Gulab jamun को अपने बना लेंगे एक एक करके। और हाथ में तेल लगा के, तेल होना ही चाहिए, तेल हाथ में लगा के या फिर घी। तो हम घी लगा लगा के ऐसे ही एक एक करके सारे Gulab jamun को बना लेंगे। तो आप ये देख सकते हैं कितना क्लीन क्लीन Gulab jamun बन के तैयार हो रहा है मेरा, एकदम सॉफ्ट, कहीं से भी बिल्कुल क्रैक नहीं है। तो ऐसे ही एक एक करके हम सारे Gulab jamun को अपने बना लिए हैं। अब चलते हैं फ्राई के प्रोसेस में। तो मेरा पचास Gulab jamun टोटल बन के तैयार हो गया है, आप देख सकते हैं। और फ्राई करते हैं इसको। तो पहले उसके पहले हम चाशनी बनाएँगे। तो चाशनी के लिए एक बर्तन ले लिए हैं पैन और गैस को मीडियम पे रखेंगे। और हम पचास Gulab jamun के लिए तीन कप शक्कर लिए हैं। तीन कप शक्कर में हमें परफेक्ट चाशनी बनके तैयार हो जाएगा जितना पचास Gulab jamun के लिए। आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं और ज़्यादा गाढ़ा या फिर पतला रखना है तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो तीन कप शक्कर के लिए हमें दो कप पानी लगेगा। दो कप पानी में थोड़ा गाढ़ा लिक्विड ही बन के तैयार हो जाएगा। तार तो बनाना नहीं है, ना तो एक दो तार तार का यूज़ ही नहीं करना बिल्कुल। सिर्फ़ सिंपल सा हमें चाशनी बनाना है, सिर्फ़ लिक्विड ही करना है, थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए बस। और जो भी होता है मेरा शक्कर घुल जाए अच्छे से पानी में, उतना ही चा, चाशनी वैसा ही बनाना है। Gulab jamun के लिए तो पतला ही रहता है तो अच्छा लगता है, ज़्यादा मीठा हो जाता है कड़ा तो अच्छा नहीं लगता। ऊपर ज़्यादा आप पानी कम रखेंगे तो बहुत ज़्यादा शक्कर जम जाता है उसके ऊपर, तो वो Gulab jamun खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो पानी परफेक्ट है। अब इसको इसे चलाते हुए शक्कर को पूरा पिघलने देंगे। तो ये शक्कर मेरा अच्छे से पिघल गया है, घुल गया है, चारों तरफ़ फैल गया पानी में मिल। अब इसमें हम डालेंगे चार से पाँच कूटी हुई इलायची। कूटी हुई इलायची आपको पसंद है तो डालिए, वरना स्किप करिए। बहुत लोग पसंद करते हैं, बहुत लोग नहीं करते हैं। और पाँच से सात केसर, केसर थोड़ा फ्लेवर के लिए हम डाले हैं, कलर चेंज होने के लिए। आप चाहे तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। और उसके बाद मैं तेल तेल थोड़ा ज़्यादा ही होना चाहिए। कढ़ाई, गैस को एकदम स्लो पे रखना है, बहुत गर्म नहीं होना चाहिए तेल।
और कढ़ाई में तेल इतना हो जिसे Gulab jamun अंदर डालें तो ऊपर तैरने लगे। तो तेल थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में लेना ध्यान रहे Gulab jamun फ्राई करने के लिए। तो ऐसे ही हम एक एक करके सारे Gulab jamun को ऐड कर देंगे और आप, आपको दिख रहा होगा कि मेरा गैस इतना लो है कि Gulab jamun एकदम आराम से थोड़ा थोड़ा तलना स्टार्ट हो रहा है। हाई रहेगा तो ऊपर का ब्लैक हो जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा खाने में Gulab jamun. तो ध्यान रहे कि इसे ज़्यादा तेल में पकाना है और बहुत चलाना भी नहीं है, उससे डाल के छोड़ देना है और चम्मच से हल्का हल्का हिलाना है, टच नहीं होना चाहिए चम्मच में। तो ऐसे ही चम्मच से घुमाना है और इसे फ्राई करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है, गैस को स्लो ही रखना है और ये अपने से ऊपर आ जाएगा फूल के। तो अब देख सकते हैं मेरा Gulab jamun फूल के ऊपर तक आ गया है, तैरने लगा है और ऐसे ही सारे Gulab jamun का कलर चेंज हो जाएगा और उसके कलर चेंज होने तक इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये कलर चेंज होने लगा Gulab jamun, इसको ऐसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे, नहीं एक तरफ पक जाएगा और एक तरफ कच्चा ही रह जाएगा। और इधर मेरा आप देख सकते हैं चाशनी बनके तैयार हो गया है और लिक्विड ही है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है, एकदम परफेक्ट चाशनी बनके तैयार हुआ है। तो अभी इसे फ्राई करेंगे और गरम-गरम चाशनी में ही Gulab jamun को डालेंगे तो Gulab jamun अच्छे से फूल जाएगा और अंदर तक पूरा जो भी हम लोग बोलते हैं सीरा, तो अंदर का जो भी सीरा या चाशनी रहता है वो अंदर तक घुल जाता है। तो इधर मेरा फ्राई हो गया है Gulab jamun, देख सकते हैं कलर भी कितना प्यारा आया है। तो सारे Gulab jamun को निकाल के हम चाशनी में डाल देंगे। तो Gulab jamun भी गर्म है और मेरा चाशनी भी गर्म है, इसमें अच्छे से डालेंगे ताकि जो भी सीरा होगा या चाशनी होगा अच्छे से ऑब्जर्व कर लेगा। तो ऐसे चलाते हुए हम सारे Gulab jamun को ऐड कर देंगे। आप देख सकते हैं मेरा बर्तन छोटा पड़ गया है, Gulab jamun ज़्यादा हो गया पचास, पर सीरा परफेक्ट बना है, मतलब जो भी हम लोग बोलते हैं सीरा, और चाशनी एकदम परफेक्ट बना है। अभी इसको कवर करके तीस मिनट के लिए रख देंगे। तीस मिनट के बाद एकदम परफेक्ट Gulab jamun मेरा बन के तैयार हो जाएगा, सीरा सोख के अंदर तक घुल जाएगा। तो तीस मिनट हो चुका है, इसको खोल के देखते हूँ। ये देखिए इस तरीके से Gulab jamun मेरा बन के तैयार हो गया है। इसको मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ और एकदम खिला खिला Gulab jamun अच्छे से सोख कर लिया है। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और इस और यकीन करिए इसका टेस्ट इतना अच्छा इतना अच्छा है ना कि अब दूध खोआ मावा से बनाना भूल जाएंगे, इसका एक बार खा लेंगे गिट्स कंपनी का। तो ये बहुत टेस्टी Gulab jamun है। तो इसे मैं तोड़ के भी दिखाती हूँ कि अंदर तक अच्छे से घुल गया है, चाशनी एकदम अंदर तक चला गया है। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, मुंह में डालते ही पूरा घुल जाने वाला Gulab jamun है और खाने में बहुत टेस्टी है, बहुत टेस्टी है।
तो ऐसे ही आप Gulab jamun घर पे भी बना के खा सकते हैं, बिना दूध, बिना मावा के। Market से लाइए और आराम से बना के एंजॉय करिए। तो इतना महंगा, Market का इतना महंगा है Gulab jamun, हम क्यों Market में ख़रीदें? तो मैं इसके भी काट के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना यमी ही बना है Gulab jamun, एकदम मस्त, टेस्टी टेस्टी। तो कैसा लगा मेरा recipe कमेंट सेक्शन में बताइएगा, है ना? कितना जूसी बना है, देख सकते हैं, और एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बना है। तो अच्छा लगे तो like करिएगा ज़रूर, subscribe करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और फिर मिल, मिलते हैं किसी दूसरे video में, तब तक के लिए।